C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूर्वा, भाग एक।
उन्नीसवां पाठ। प्रदर्शनी। पृष्ठ संख्या सत्तानवे से सौ तक। प्रस्तुत है पाठ प्रदर्शनी।
सलमा,
सुजाता, कल शाम को मैं तुम्हारे घर गई थी, लेकिन तुम नहीं मिली।
सुजाता।
हाँ सलमा, मुंबई से मेरी चचेरी बहन रंजना आई है ना, मैं उसको लेकर प्रगति मैदान चली गई थी। वहाँ हस्तशिल्प की प्रदर्शनी लगी हुई है। हम दोनों को यह प्रदर्शनी बहुत अच्छी लगी। तुम साथ होती तो और मज़ा आता।
सलमा,
प्रदर्शनी में तुमने क्या-क्या देखा?
सुजाता।
हम दोनों सभी राज्यों के मंडप देखने गए। सभी मंडप खूब सजाए गए थे। अलग-अलग स्थानों पर कई राज्यों के हस्तशिल्पों की प्रदर्शनियाँ लगी हुई थीं। मिट्टी, लकड़ी और बेंत के सुंदर-सुंदर सामान तो थे ही। हाथ की कढ़ाई से Kapde पर मनमोहक चित्र भी बने हुए थे। इस अवसर पर कई कार्यक्रम हो रहे थे। हम दोनों ने कर्नाटक से आए कलाकारों का यक्षगान और तमिलनाडु से आए कलाकारों का भरतनाट्यम देखा। ओडिशा के कलाकारों का ओडिसी नृत्य और केरल के कलाकारों का कुचिपुड़ी नृत्य देखा। बहुत मज़ा आया।
सलमा,
मुझे भी कथक और मणिपुरी नृत्य बहुत अच्छे लगते हैं। प्रदर्शनी से तुम लोगों ने क्या-क्या खरीदा?
सुजाता।
हमने असम और नागालैंड के बने दो बैग खरीदे। बेंत से बना हुआ फूलों वाला गमला और बाँस से बना टेबल लैंप रंजना के लिए खरीदे। रंजना ने अपने लिए राजस्थान के कढ़ाई वाले Kapde और बंगाल के पवेलियन से एक जूट का थैला खरीदा। उसने जम्मू कश्मीर के मंडप से अपनी माताजी के लिए एक शॉल खरीदी।
सलमा,
रंजना मुंबई कब लौटेगी?
सुजाता,
अगले सप्ताह के बाद।
सलमा,
क्या तुम दोनों कल मुझे साथ लेकर प्रगति मैदान चल सकती हो?
सुजाता।
कल रविवार है सलमा। छुट्टी के दिन भीड़ बहुत होती है। हम किसी दूसरे दिन चलें तो आराम से प्रदर्शनी देख सकेंगे। अभ्यास। एक। क। अब मैं कुछ शब्द पढ़ूँगा, आप उन्हें दोहराइए। प्रदर्शनी।
प्रदर्शनी,
मनमोहक।
मनमोहक,
ओडिसी नृत्य।
ओडिसी नृत्य,
मंडप।
मंडप,
मिट्टी।
मिट्टी,
सप्ताह।
सप्ताह,
हस्तशिल्प।
हस्तशिल्प,
छुट्टी।
छुट्टी,
लौटना।
लौटना,
राज्य।
राज्य,
भरतनाट्यम।
भरतनाट्यम,
मणिपुरी नृत्य।
मणिपुरी नृत्य,
स्थान।
स्थान,
रहना।
रहना,
सजाना।
सजाना।
ख। अब आप कुछ कठिन शब्दों के अर्थ समझिए। हस्तशिल्प, हाथ की कारीगरी। अवसर, मौका। सुंदर, खूबसूरत। चचेरी बहन, चाचा की बेटी। मनमोहक, मन को मोह लेने वाला। दो। अब मैं आपको कुछ शब्द दे रहा हूँ। ये शब्द दो अलग स्तंभों में हैं। पहले स्तंभ में शब्द हैं मैं, तुम, वह, यह। दूसरे स्तंभ में शब्द हैं गया हूँ, गई हूँ, गए हो, गई हो, गया है, गई है। इन शब्दों का प्रयोग करके अलग-अलग वाक्य बनाए जा सकते हैं। उदाहरण के लिए, तुम गए हो।
वह गई है। कुछ और शब्द सुनिए। पहले स्तंभ में शब्द हैं हम, आप, वे, ये। दूसरे स्तंभ में शब्द हैं गई हैं। इनसे वाक्य इस प्रकार बनेंगे। वे गई हैं। अब आप इसी तरह से और वाक्य बनाइए। अब मैं आपको कुछ और शब्द देता हूँ। इनसे भी इसी प्रकार वाक्य बनाइए। पहले स्तंभ में शब्द हैं मैं, तुम, वह, यह। दूसरे स्तंभ में शब्द हैं गया था, गई थी, गए थे, गई थीं। उदाहरण के लिए इन शब्दों से इस प्रकार वाक्य बनेंगे। मैं गया था, तुम गई थीं। कुछ और शब्द सुनिए। हम, आप, वे, ये। दूसरे स्तंभ में शब्द हैं गई थीं। उदाहरण के लिए इनसे इस प्रकार वाक्य बनेगा। हम गई थीं या आप गई थीं। अब आप इसी तरह से इन शब्दों का प्रयोग करके और वाक्य बनाइए। तीन। अब आपको वाक्य बदलने हैं। मैं आपको पहले वाक्य बताऊँगा, फिर शब्द बताऊँगा जिन शब्दों का प्रयोग करके आपको उस वाक्य को बदलना है। उदाहरण के लिए, राजीव एक बार प्रदर्शनी में गया है। इस वाक्य को बदलने के लिए शब्द हैं, पहले भी। मैंने इस वाक्य को इस प्रकार बदला है। राजीव पहले भी प्रदर्शनी में गया है। अब आप वाक्य बदलिए। एक। वाक्य है, माधवी अभी-अभी लौटी है। इस वाक्य को बदलने के लिए शब्द हैं, आज ही। दो। हम आज मेले से एक फ्रिज लाए हैं। इस वाक्य को बदलने के लिए शब्द हैं, शाम को।
तीन, चाचा जी कल नागपुर गए हैं। इस वाक्य को बदलने के लिए शब्द हैं पिछले गुरुवार को। चार, अब मैं आपको फिर से कुछ वाक्य दूँगा और कुछ शब्द भी दूँगा। उन शब्दों का प्रयोग करके आपको वाक्य को बदलना है। उदाहरण के लिए, जैकब कल सिंगापुर गया है। इस वाक्य को बदलने के लिए शब्द हैं पिछले साल। मैंने इस वाक्य को इस प्रकार बदला है। जैकब पिछले साल सिंगापुर गया था। अब आप वाक्य बदलिए। एक वाक्य है, शीला कल सेलम से लौटी है। इस वाक्य को बदलने के लिए शब्द हैं दो साल पहले। दो वाक्य है, श्रीनिवासन आज Jaipur गया है। इस वाक्य को बदलने के लिए शब्द हैं पहले भी। तीन, सरला आज उपहार लाई है। इस वाक्य को बदलने के लिए शब्द हैं पिछले साल भी। पाँच, अब आपको अधूरे वाक्य पूरे करने हैं। अधूरे वाक्यों को पूरा करने के लिए मैं आपको कुछ शब्द भी दूँगा। शब्द हैं मंडप, हस्तशिल्प, सांस्कृतिक, प्रदर्शनी, छुट्टी। वाक्य हैं एक, सभी रिक्त स्थान खूब सजाए गए थे। दो, इस अवसर पर रिक्त स्थान कार्यक्रम भी हो रहे थे। तीन, हम दोनों को यह रिक्त स्थान बहुत अच्छी लगी। चार, रिक्त स्थान के दिन भीड़ बहुत होती है। पाँच, वहाँ रिक्त स्थान की प्रदर्शनी लगी हुई थी।
छः। इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक। प्रदर्शनी के अवसर पर सुजाता और रंजना ने कौन-कौन से नृत्य देखे? दो। हस्तशिल्प की प्रदर्शनी में हाथ की कढ़ाई से बनी कौन सी चीज़ सुजाता को मनमोहक लगी? तीन। सुजाता ने अपनी चचेरी बहन रंजना के लिए क्या-क्या खरीदा? चार। कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल और उड़ीसा में प्रचलित नृत्यों के नाम लिखो।
योग्यता विस्तार। एक, कथक, यक्षगान, ओडिसी, कुचिपुड़ी, भरतनाट्यम और मणिपुरी नृत्य के विषय में विद्यार्थी सामान्य जानकारी एकत्र करें तथा अपने अपने क्षेत्र के लोक नृत्य पर आपस में चर्चा करें।
दूर्वा भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार प्रवीण शर्मा, तिलक राज, राजेश आहूजा और सत्यश्रवा शर्मा। ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो तथा निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.